Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Class 7th का chapter number 2 Fractions and Decimals, जिसके exercise 2.4 का question number third. Question number third है हमारे पास, फाइंड करना है आपको। देखिए यहाँ पर कुछ Fractions आपको दिए हुए हैं और उनके बीच में जो साइन लगा हुआ वो डिवीजन है, ठीक है। मतलब कुल मिलाकर इनको क्या करना है, हमें डिवाइड करना है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की जैसे सिमिलर क्वेश्चन है ये, वहाँ पर जो स्ट्रेटेजी लगाई थी अपन ने वही स्ट्रेटेजी यहाँ पर लगेगी। तो मैंने आपको बताया था कि डिवीज़न जब भी आपको करना हो, Fractions के अंदर जब भी आपको डिवीज़न अप्लाई करना हो तो आप क्या करो, डिवीज़न को कन्वर्ट कर दो मल्टीप्लिकेशन में। लेकिन जब डिवीज़न साइन को अपन मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करेंगे तो एक बात का ध्यान रखना है कि डिवीज़न के नेक्स्ट वाली जो वैल्यू है वो क्या हो जाती है, हमारी रेसिप्रोकल हो जाती है, ठीक है। ऐसा होता है, ये कॉन्सेप्ट होता है। क्लियर है बात? तो चलिए हम करते हैं। तो थर्ड का फर्स्ट पार्ट क्या है हमारे पास में, seven upon three divided by two, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, ये इस डिवाइड को कन्वर्ट करना है किसमें, मल्टीप्लिकेशन में। लेकिन जब डिवाइड को जब हम मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करेंगे तो डिवीजन के नेक्स्ट वाली वैल्यू जो है, ये मतलब 2 जो है वो क्या हो जाएगा हमारा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। बात क्लियर है? अब देखिए यहाँ पर मुझे आप बताइए कि ये सेवन अपॉन थ्री है, ये टू ओनली लिखा हुआ है, ओनली टू लिखा हुआ है। तो टू के नीचे क्या होता है, डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है, किसी भी नंबर के नीचे, किसी भी होल नंबर के नीचे डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है हमारी, वन होती है। डिफॉल्ट डिनोमिनेटर क्या होता है हमारा, वन होता है। ये बात हमेशा ध्यान रखना है। क्लियर है? यहाँ पर देखिए ओनली टू लिखा हुआ है, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ये न्यूमरेटर में लिखा हुआ है, ठीक है। तो डिनोमिनेटर में जब कुछ नहीं लिखा हुआ है तो आप अपनी मर्जी से क्या लगा सकते हो, वन लगा सकते हो, क्योंकि क्या होता है, डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है, वन होती है, तो हमने लगा दिया वन। क्लियर है? अब देखिए आप करते हैं हम इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो यहाँ पर देखिए सेवन अपॉन थ्री है, इस डिवाइड को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, मल्टीप्लिकेशन में। जब डिवाइड साइन को आप मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करोगे तो डिवाइड के नेक्स्ट वाली वैल्यू जो है वो क्या हो जाती है हमारी, रेसिप्रोकल। देखिए यहाँ पर क्या है, टू अपॉन वन है, ये कन्वर्ट होकर क्या हो जाएगा हमारा, वन अपॉन टू हो जाएगा। अब सिंपली इसे क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई, सेवन इंटू वन करें तो क्या आएगा सेवन, और थ्री इंटू टू करें सिक्स, मतलब न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई। तो सेवन अपॉन सिक्स इसका क्या आएगा हमारा आंसर आएगा। क्लियर है? चलिए अब सेकंड पार्ट करते हैं। तो सेकंड पार्ट क्या है हमारे पास में, four upon nine divided by five. और देखिए ये सेवन अपॉन सिक्स किस में आया हमारा, इम्प्रॉपर में आया। इस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को आप मिक्स फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर आप मिक्स फ्रैक्शन के अंदर भी ला सकते हो। तो आप और आगे सॉल्व कर लेना, सेवन अपॉन सिक्स को मिक्स फ्रैक्शन के अंदर भी आप कन्वर्ट कर सकते हो, कर लेना भले ही, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, four upon nine divided by five. अब फाइव के नीचे क्या होगा भैया, डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है हमारी, वन होती है, तो लगा दीजिए वन। अब देखिए ये फोर अपॉन नाइन था, डिवाइड था, डिवाइड को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, मल्टीप्लिकेशन में। और फाइव अपॉन वन, जब डिवाइड को मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट किया तो डिवाइड की नेक्स्ट वाली वैल्यू जो फाइव अपॉन वन है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी हमारी, रेसिप्रोकल हो जाएगी वन अपॉन फाइव। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं तो क्या होगा हमारा, फोर इंटू वन करेंगे तो फोर आएगा और नाइन इंटू फाइव करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी फाइव, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव।
क्लियर है? तो फोर अपॉन फोर्टी फाइव इसका आंसर होगा। अब देखिए थर्ड वाला पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट क्या है भैया हमारे पास में? सिक्स अपॉन थर्टीन और डिवाइडेड बाय सेवन ठीक है? तो सेवन के नीचे क्या है? डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होगी हमारी? वन होगी। जितने भी नंबर्स हैं, उनके डिफ़ॉल्ट वैल्यू नीचे क्या होती है हमारी? डिनोमिनेटर हमेशा जितने भी नंबर्स हैं, उनके डिनोमिनेटर क्या होता है हमारा? वन ही होता है। ठीक है? अब देखिए यहाँ पर सिक्स अपॉन थर्टीन है। सिक्स अपॉन थर्टीन लिखिए। ये डिवाइड था, डिवाइड को किसमें कन्वर्ट करेंगे? मल्टीप्लिकेशन में। जब डिवाइड को मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड के नेक्स्ट वाली वैल्यू है, वो क्या हो जाएगी हमारी रेसिप्रोकल। सेवन अपॉन वन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा हमारा? वन अपॉन सेवन में। ठीक है? अब देखिए कुछ रिड्यूस हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो आप सिंपली मल्टीप्लाई कर लो तो सिक्स इंटू वन करेंगे तो सिक्स आएगा, और थर्टीन सेवन जा कितना होता है? नाइन्टी वन। तो थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन आप लिख सकते हो। ठीक है? तो सिक्स अपॉन नाइन्टी वन इसका आंसर होगा। अब देखिए थर्ड पार्ट हो गया, फोर्थ पार्ट भी कर लेते हैं। तो फोर्थ पार्ट है हमारे पास में four whole one upon three को डिवाइड करना है हमारे को थ्री से। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है कि ये मिक्स फ्रैक्शन है तो मिक्स को पहले तो इंप्रॉपर में कन्वर्ट करो। ठीक है, पहले आप डायरेक्टली साइन चेंज मत करो, डिवाइड को मल्टीप्लाई मत करो, पहले आप क्या करो, इंप्रॉपर में कन्वर्ट करो। तो इसे इंप्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे तो फोर थ्री फोर जा कितना होता है, ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन आता है ना। इंप्रॉपर में कन्वर्ट करना मिक्स को, क्या करते हैं हम, मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों को और जो न्यूमरेटर होता है उसको प्लस कर देते हैं। तो थ्री फोर जा twelve and twelve plus one thirteen, तो थर्टीन अपॉन थ्री। और यहाँ पर क्या था हमारा, डिवाइड था तो डिवाइड ही रहने दीजिए, और ये थ्री है तो थ्री अपॉन वन हो जाएगा। आपको पता है डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है डिनोमिनेटर में, वन होती है। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं तो थर्टीन अपॉन थ्री और डिवाइड किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इन टू में, और ये हो जाएगा हमारा वन अपॉन थ्री। रेसिप्रोकल होगा क्योंकि डिवाइड को मल्टीप्लीकेशन में चेंज करा। अब देखिए कुछ रिड्यूस हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से थर्टीन इंटू वन करेंगे थर्टीन आएगा, और थ्री इंटू थ्री करेंगे नाइन आएगा, तो थर्टीन अपॉन नाइन इसका आंसर होगा। चलिए अब फिफ्थ पार्ट करते हैं। तो फिफ्थ पार्ट क्या है हमारे पास में, three whole one upon two को डिवाइड करना है हमारे को किससे, फोर से। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मिक्स फ्रैक्शन को इंप्रॉपर में कर लेते हैं, टू थ्री जा six, six plus one seven, seven upon two divided by, यहाँ पर देखिए फोर है तो फोर को क्या लिख सकते हैं हम, फोर अपॉन वन, क्योंकि जितने भी नंबर्स होते हैं उनके नीचे क्या होता है, डिफॉल्ट वैल्यू वन होती है, तो डिनोमिनेटर में हमने के वन लगा दिया। अब देखिए इसे सॉल्व कर लेते हैं तो सेवन अपॉन टू डिवाइड को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन में, लेकिन जब मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करेंगे डिवाइड को तो नेक्स्ट वाली वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी रेसिप्रोकल, फोर अपॉन वन क्या हो जाएगा हमारा वन अपॉन फोर। अब रिड्यूस हो रहा है तो कर लीजिए, रिड्यूस नहीं हो रहा है तो सेवन इंटू वन कर रहे हैं सेवन, और टू इंटू फोर करेंगे एट, टू फोर जा एट, तो सेवन अपॉन एट इसका आंसर होगा। चलिए फिफ्थ पार्ट भी हो गया हमारा, सिक्स वाला पार्ट कर लेते हैं। सिक्स वाला पार्ट क्या है हमारा, four whole three upon seven divided by seven, ठीक है। तो देखिए सेवन फोर जा, पहले तो हम क्या करेंगे मिक्स को इंप्रॉपर में, तो सेवन फोर जा twenty eight, twenty eight plus three कितना होगा हमारा thirty one, thirty one upon seven हम लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए डिवाइड लगा हुआ है, डिवाइड लगा लीजिए, सेवन है, सेवन के नीचे क्या होगी डिफॉल्ट वैल्यू वन होगी, तो हम लिख लेते हैं सेवन अपॉन वन।
अब देखिए इसे आगे सॉल्व करते हैं तो thirty one upon seven and divide को हम कन्वर्ट करेंगे मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन में जब डिवाइड को कन्वर्ट करेंगे तो नेक्स्ट वाली वैल्यू क्या हो जाती है हमारी रेसिप्रोकल, तो सेवन अपॉन वन क्या हो जाएगा हमारा वन अपॉन सेवन। अब अगर रिड्यूस हो रहा है तो रिड्यूस करिए, नहीं तो क्या करेंगे हम इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो थर्टी वन इंटू वन करेंगे तो थर्टी वन और सेवन इंटू सेवन करेंगे तो फोर्टी नाइन, तो thirty one upon forty nine इसका आंसर होगा। क्लियर है? तो इस टाइप से इन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना तो बहुत आसान है, बस आपको ये याद रखना है कि जब भी Fractions के अंदर डिवाइड आता है तो वहाँ पर क्या करना है, आपको मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करना है उस डिवाइड साइन को। लेकिन जब आप मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करोगे तो डिवाइड के नेक्स्ट वाली वैल्यू को क्या कर देना है, आपको रेसिप्रोकल कर देना है। ये बात आपको ध्यान रखनी है हमेशा। और जितने भी नंबर्स होते हैं उनके नीचे डिफ़ॉल्ट वन होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। जैसे कि यहाँ पर फाइव था, टू था, सेवन था, इनके डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होगी हमारी डिनोमिनेटर में वन। जिसका भी डिनोमिनेटर कुछ ही नहीं होता है उसका डिनोमिनेटर क्या होता है, एक तरह से वन होता है। ये बात ध्यान रखना। कभी भी कोई नंबर लिख दिया आपके सामने 97 लिख दिया, अब 97 के नीचे क्या होगा हमारा डिनोमिनेटर वन होगा, ठीक है। ये हमेशा आपको याद रखनी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.